आज मैं आपके लेकर आए हूँ स्टफ शिम्ला मिच की सबजी की रेसिपी आए हम स्टार्ट करते हैं यहां मैंने लिए छे चोटे साइस की शिम्ला मिच चार अबले आलो अबले आलो का छिलका हम निकाल लेंगे आप चाहें तो पहले भी आलो को छील के उसको बॉल कर सकते हैं उससे टाइम बच जाएगा अब हम एक कढ़ाई में टू टेबल स्पून ओलेंगे और जब गरम हो जाए तब इसमें हम वन टी स्पून जीर डालेंगे एक दो कटिवी हरी मिश जालेंगे अब हम अबले आलो को मैश करके डालेंगे और हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अब हम इसमें अब आप टी स्पून हल्दी पौडर डालेंगे नमक अकॉर्डिंटि वर टेस्ट आप नमक भी तरह से मिक्स करके अब टी स्पून अब तो को मैश अब टी स्पून जीरा पावडर अब मसालों को अच्छे से मिक्स करके अम थोड़ा सा अलू को ढूंज अलू को भूंजते टाइम गैस की फ्लेम लो रखेंगे जिससे की आलू जले ना जितना अच्छा अलू भूंजेगा उतना अच्छा हमारी शिम्ला मिच का टेस्ट अच्छा आएगा अब मैं इसमें डाल रहे हूँ पिसा धनिया पाउडर सब को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम थोड़ी देर और भूंजेंगे अब जो हमने अमचूर डाला था इसकी खटास को बैलेंस करने के लिए हाफ टी स्पून शुगर डालेंगे सब ही मसाले अच्छे से भूं चुके हैं अलू में अच्छे से सब मिक्स हो गए हैं दो से पांच मिट हम इसको और कढ़ाई में रखेंगे थोड़ी देर चलाने के बाद अब भी हमारा मसाला जो है इंक्तम रेडी हो गया है इस्टफिंग तो रेडी हो गई है अब हम शिम बीजें निकाल लेंगे यह चोटी-चोटी शिमला मिर्च है इसमें टो इतने बीज नहीं है अगर आ बड़ी शिमला मिर्च लेकर आइं तो इसको तो पीज झाल लीज़ेगा और जब इसको स्टफ करेंगे स्टफिंग करने अबाद इसको आप बीच से सलिटskर करने के इस यह निकाल लिए है और इसमें प्रॉपर स्पेस है कि हम स्टुफिंग अराम से इसमें बढ़ दें कि करके हम सारी शिम्ला मिट्स में स्टुफिंग बढ़ लेंगे आप च्योते साइस के शइना मिच लेनेका बेनिपश्टिये रहता हैं किन आप पूरा तो करते हैं तो यह पोरा किसी निए थालिए रख सकते हैं इसने चोटा साइस के शिय मेच प्रेफर करती हूं आगर आप बढ़ा शोमने मिच लेते हैं तो सरविंग टायम आप इसको हमने सारी शिम्ला मिच में स्टाफिंग कर लिया है अब हम एक पैन में ऑईल लेंगे ऑईल हमें इतना लेना है कि हम इसको शैलो प्राय कर सके अब एक एक करके सारी शिम्ला मिच को हम पैन में रख देंगे तेल एक बार गरम हो जाने के पाथ हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम में ही हम शिम्ला मिच को हुचने देंगे यह देखे शिम्ला मिच एक साइट से तो हुच चुकी है अब हम इसको साइट चेंज करते जाएंगे पल्टा पल्टा के हर तरफ से इसको अच्छे से भूचने देंगे इसको बहुत ही पेशन्स के साथ भूचेगा एकदम लो फ्लेम पे इसमें टाइम ज़रूर लगेगा पर जब इसको टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा आप इसको चल्दी भूचने के लिए फ्लेम हाई मत करेगा अधर्वाइस शिम्ला मिर्च है वह जल जाएगी और इसको फ्लेवर जो आता है वह अच्छा नहीं आएगा देखिए कितनी अच्छी एकदम गोल्डन ब्राउन हो गई है और बहुत ही अच्छी सरीके से सिक रही है आप की स्टफिंग थोड़ी बहुत अगर बाहर आती तो उसके लिए परिशान मत होए वह जो स्टफिंग भी रहेगी उसको आप पेकेगा मत उसको जब आप निकाल लेंगे वह बहुत ही क्रिस्पी रहेगी और बहुत ही टेस्टी लगेगा 15-20 मिनट्स लगते हैं इसको बुझने में आप इसको पल्टाते जाहिएगा एक ही जगह पर छोड़ देंगे तो यह जल जाएगी प्रॉप प्रॉपग यह हर तरफ से तो हो गई है थोड़ी बहुत एक दो साइट से जो रह गई है उसको मैं पल्टा के और मुझ देती हूं यह देखिए मस कुछी देर में रेडी हो जाएगी इसकी स्टफिंग में मैंने सारे मसाले डाल दिये थे नमक भी डाल दिया था तब उपर आप देख सकते हैं कि श्यम्ला हर तरफ से देखे है प्रॉपर सिख चुकी है मैंने इसको हर तरफ से पल्टा के देख लिया इस चारो तरफ से अच्छे से भुंज गई है अब हम इसको पैन में से निकाल लेंगे और गरम गरम सर्व करेंगे आपको यह रेसीपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएए अच्छी लगी और अच्छी नहीं लगी तो भी जरूर बताएगा और अगर आपको यह रेसीपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को झाल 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 झाल